नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। देखिएगा, यहाँ पे आपकी जो मस्तिष्क की लकीर है ये बहुत लंबी है, महीन है और पूरी हथेली को पार कर रही है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि वर्तमान में आप प्रायः बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, ज़्यादातर आप कल्पनाओं में डूबे हुए हैं और कहीं ना कहीं आपका जो मन है वो भी एकाग्रचित कम हो पा रहा है। लेकिन ये लकीर ये भी बता रही है कि आने वाले समय में बहुत बड़ी सफलता भी आप अपने जीवन काल में हासिल करेंगे, लेकिन आपका जो मन है फिर भी बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में डूबा रहेगा। एक बात और है, आपने पहला सवाल किया है, आपको फिल्म इंडस्ट्री में बाईस बाईस से तेईस साल हो गए हैं। आप पूछ रहे हैं क्या इस लाइन में एक्टिंग में कामयाबी और फेम है? अगर है तो कब और कितनी कामयाबी और फेम है? ये आपका पहला सवाल है। यहाँ पे देखेंगे तो अभिनय के लिए शुक्र को जाना जाता है, तो आपका शुक्र बहुत शानदार है। शुक्र पे अगर हम देखें यहाँ पे वर्टिकल रेखाएं स्पष्ट है। इसका मतलब क्या है? शुक्र बहुत अच्छा है और पीछे की तरफ झुका हुआ तो घूमने फिरने के बड़े शौकीन रहेंगे, ठीक है ना। शुक्र पुष्ट है और इसमें वर्टिकल रेखाएं हैं तो कार्य के प्रति जुझारूपन बहुत ज़्यादा है। जिस कार्य को हाथ में ले लेते हैं जब तक पूरा नहीं करते हैं तब तक छोड़ते नहीं हैं और ये चीज़ आगे भी रहेगी। शुक्र पुष्ट है, शुक्र से संबंधित चीज़ों में सफलता मिलेगी और अभिनय उसी का अंग है, ठीक है ना। दूसरी बात है, शुक्र सुंदर है तो अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नई प्रकार की चीज़ें हो, मार्केट में नई प्रकार की टेक्नोलॉजी हो, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा जो है आकर्षित रहना, चाहे जो है लग्जरी जीवन हो, अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो, ग्लैमर हो, चकाचौंध हो, इसकी तरफ आकर्षण भी बहुत ज़्यादा रहेगा और इसको पाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत भी करेंगे।
अब यहाँ पे देखेंगे सब कुछ ठीक है, लेकिन शुक्र में जो है जाल बना हुआ है। जब शुक्र में जाल बनता है और बृहस्पति कमजोर भाव में रहता है तो चीजें उलट होती हैं। क्या होती है ऐसे में? व्यक्ति किसी चीज को लेके बहुत ज्यादा सोच रहा होता है, चिंताएँ कर रहा होता है, ये मानसिक तनाव देता है। किसी चीज के बारे में बहुत ज्यादा सोचना, चिंताएँ करना और उस चीज के पाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करना, परिश्रम करना, तो भी उसमें पूर्णता नहीं आती है, अभाव की स्थिति बनी रहती है, जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो, ठीक है ना। ऐसे में सारा कुछ होते हुए भी सुख नहीं मिलता है। विशेषकर ये स्त्री कारक ग्रह है, मैरिटल लाइफ का मालिक है, तो जो दाम्पत्य जीवन का सुख है उससे ये जो है व्यक्ति को विमुख करता है, ठीक है ना, ये चीजें हैं। लेकिन अब ये तो बता रहा है कि जिस चीज में आप हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी, लेकिन सबसे मुख्य चीज होती है हमारी हथेली में सूर्य और ग्रह भी इसके साथ होने चाहिए। यहाँ पे अगर देखेंगे आपका सूर्य पूरी तरह से खराब है। अगर यहाँ पे आप देखते हैं तो आपके सूर्य में कहीं ना कहीं जो है चीजें बिल्कुल खराब हैं। भले ही ये यहाँ पे देखो वर्ग बने हुए हैं, इसका भी मतलब समझाऊँगा। सूर्य दूषित भी है, सूर्य खराब भी है, सूर्य ऊर्जा भी प्रोवाइड नहीं कर रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आप जो मेहनत कर रहे हैं, जो परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है, ठीक है ना। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, ठीक है ना, वो पूरी तरह से चीजें उभर कर नहीं आ पा रही हैं, निखर के नहीं आ पा रही हैं, ठीक है ना। तीसरी चीज क्या है कि सूर्य इस प्रकार से अगर होता है और व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम, वो यश, वो ब्रांड बनकर वो नहीं उभर पाता है जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। अगर ऐसे में व्यक्ति नौकरी कर रहा होता है तो नौकरी में उसको वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया होता है। अब ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि सूर्य आपका ग्रोथ नहीं करने दे रहा है, सूर्य खराब है और आर्थिक स्थिति पर भी इसका प्रभाव पड़ता है। आर्थिक स्थिति भी व्यक्ति की कमजोर रहती है ऐसे में, जब तक सूर्य ऐसा हो। क्यों?
क्योंकि जो आपके शारीरिक चक्र हैं वो प्रॉपर इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में नहीं होते हैं और उसका प्रभाव आपके जीवन के हर एक आयाम पे पड़ता है। चाहे आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे आपकी जीवन की जो वास्तविक खुशहाली है वो खुशहाली हो, चाहे आपके जीवन का जो उत्साह है वो उत्साह हो, ऊर्जा है, ये चीज़ें आपके साथ परस्पर नहीं रहती हैं, ये बिखराव की अवस्था में रहती हैं और इनकी हमेशा आपको चिंता करनी पड़ती है। ठीक है ना। और दूसरा क्या है, यहाँ पे स्पष्ट तरीके से देखिए। दूसरा आप देखेंगे आपकी हथेली में यहाँ पे क्या बन रहा है, एक जाल बन रहा है और जाल बनना हथेली में अच्छा नहीं माना जाता है, इसको बड़ा अशुभ चिन्ह माना जाता है। ये सबसे पहले प्रभाव देता है आपके मन पे, आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन में उलझने बहुत ज़्यादा आती है या जीवन ही उलझन में चला जाता है। व्यक्ति कई बार कंफ्यूजन में आ जाता है, दुविधा में आ जाता है और उसकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। व्यक्ति तय नहीं कर पाता है कि मुझे किस तरफ जाना चाहिए और मुझे वास्तव में करना क्या चाहिए। दूसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पे, खासकर व्यक्ति का जो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता होता है, जो कुटुंब का रिश्ता होता है, जो परिवार का रिश्ता होता है, उन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां खड़ी हो जाती हैं। व्यक्ति को उस चरम सुख का भोग नहीं कर पाता है, वंचित रहता है। तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी आर्थिक सेहत पे। आपके पास कितना भी पैसा आ जाए आप उसको मैनेज नहीं कर पाते हैं। पैसा आता है और चला जाता है, आप उस प्रकार की उसकी सेविंग नहीं कर पाते हैं, उस प्रकार से उसको मैनेज नहीं कर पाते हैं। आर्थिक रूप से ये आपको बीमार करने का, कमजोर करने का, दरिद्रता की ओर धकेलना का काम करता है। चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपके स्वास्थ्य पे, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, कहीं ना कहीं ये उसमें विकार देने की कोशिश करता है। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव इसका पड़ता है आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है उस पे। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था वो सफलता का स्तर माइनस की तरफ जाता है।
इसका मतलब क्या है कि जो आप लिख रहे हैं, जिस क्षेत्र में आप हैं, उस क्षेत्र में शुक्र तो ठीक है, लेकिन सूर्य आपका अच्छा नहीं है। और सूर्य, चाहे आप किसी भी क्षेत्र में जाओ, जब तक सूर्य ठीक नहीं होगा आपको सफलता नहीं मिल सकती है। ठीक है ना? जब तक आपके अंदर ये नेगेटिविटी है, हथेली में जाल है, पांच चीजों में आप उलझे रहेंगे। ठीक है ना? और ये लाइन आपको बहुत बड़ी कामयाबी नहीं देगी। अब कौन सी ऐसी लाइन है आपकी हथेली में जो कुछ और कह रही है, जरा ध्यान से देखिएगा। यहां पे देखिएगा, एक लाइन इस तरह से आती हुई सूर्य की ओर आ रही है। ये लाइन पुष्ट और सुंदर होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही, इसका प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा। जुडिशरी या मैनेजमेंट के क्षेत्र में ये रेखा कामयाबी दिलाती है, सफलता दिलाती है। चाहे आप मैनेजमेंट के क्षेत्र में काम करो, चाहे आप जो है जुडिशरी के क्षेत्र में काम करो, आपको कामयाबी मिलेगी। दूसरा, बृहस्पति का प्रभाव इस पे अच्छा पड़ रहा है, सूर्य का आने वाले समय में प्रभाव अच्छा पड़ेगा। अगर आप शिक्षा के क्षेत्र में भी काम करते हैं, चाहे प्राइवेट करें चाहे किसी संस्था के द्वारा करें, तो कामयाबी मिलेगी, बड़ा नाम आपका होगा। काउंसलिंग का काम भी आप सफलतापूर्वक कर सकते हैं। ये चीज़ें यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। आपको कहीं ना कहीं अपने क्षेत्र को बदलने की आवश्यकता है और बड़ा एनालिसिस करके, बड़ा चीज़ों को विश्लेषण करके तब आप अपना क्षेत्र बना बदलें। जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें, ठीक है ना। अब उसके बाद देखिएगा यहाँ पे ये चीज़ है, रेडीमेड कपड़ों का व्यापार है, ब्यूटी इंडस्ट्री का काम है, लग्जरी चीज़ों का व्यापार है। ये भी आपका शुक्र बता रहा है कि आप कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन कोशिश करें इस रेखा से संबंधित काम अगर करें तो आपको लाभ होगा, क्योंकि आपके सूर्य पे भी जो है यहाँ पे वर्ग बने हुए हैं, तो ये व्यापार को ही रिप्रेजेंट करता है, व्यापार में ही सफलता दिलाता है, ठीक। ये चीज़ें यहाँ पे दिखा रही हैं। अगर आप इन क्षेत्रों में व्यापार की तरफ जाएं तो आपको लाभ होगा। यहाँ पे स्पष्ट तरीके से ये चीज़ें दिखा रही हैं। आपने लिखा है या एक्टिंग के अलावा किसी और फील्ड में कामयाबी है, जैसे राइटिंग है, डायरेक्शन है। आप विचार कर लें, आपके हथेली में व्यापार ठीक दिखाई दे रहा है, लेकिन इसके लिए दो कमियों को दूर करना है आपने। एक तो सूर्य को आप प्रॉपर तरीके से ठीक करेंगे। कैसे ठीक करेंगे? एक दिव्य सूर्य क्रिया मैं दे रहा हूं, इसको आप सूर्य क्रिया को, दिव्य सूर्य क्रिया को प्रॉपर तरीके से तीन से चार महीने तक करने की आप कोशिश करें। जो विधि मैं दूँगा, उसी विधि के अनुसार करें तो लाभ होगा। इससे क्या होगा कि आपके जो शारीरिक चक्र है वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएँगे और उसका प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा। कहीं ना कहीं आपकी जो शारीरिक सेहत है वो बेहद अच्छी होगी, आपका मानसिक मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, वे चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। दूसरा क्या करना है आपने, एक वनस्पति स्नान मैं आपको दे रहा हूं, जो आपके अंदर ये नेगेटिव ऊर्जा है, ये नज़र दोष है, ये उससे खत्म होगा। और तीसरा मैं एक प्रकार का प्राणायाम आपको दे रहा हूं, इसको जरूर करें। एक प्रकार का योगा है, प्राणायाम है, मेडिटेशन है, इससे चीज़ों में बेहतरीन सुधार आएगा। दूसरा आप लिख रहे हैं करोड़पति बन पाऊंगा, जीवन में पैसा कितना होगा। देखिएगा, करोड़पति बनना हथेली में कुछ चीज होनी चाहिए तभी व्यक्ति करोड़पति बनता है। ये तो जरूर कहूंगा मैं, धन आपके जीवन में बेहतरीन रहेगा। दो तीन चीजें उभर रही हैं आपके जीवन में। यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से रेखाएं आपके हथेली में यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही हैं। अगर आप यहाँ पे देखें तो ये वर्ग बनते हुए दिख रहे हैं, वर्ग बनते हुए। यहाँ पे भी व्यक्ति के हथेली में वर्ग बन रहे हैं। तो ये राहु और चंद्रमा से प्रभावित है, ठीक है ना। तो राहु में वर्ग बनने का मतलब है कि आपकी भाग्य रेखा में जो दोष है, नेगेटिव ऊर्जा के खत्म होने पर वो दोष दूर हो जाएगा और करियर और धन के मामले में अस्थायित्व आ जाएगा। करियर और धन के मामले में अस्थायित्व आ जाएगा, स्टेबिलिटी आ जाएगी। और कम से कम इसको ठीक करने में ढाई से तीन वर्ष लगेंगे। आप कहेंगे कि एकदम चमत्कार हो जाए, वो चमत्कार नहीं होगा, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। दूसरी बात है कि चंद्रमा का इसमें प्रभाव पड़ रहा है, तो अपने जन्म स्थान से दूर या विदेश में जाके आपके जीवन में करियर और धन के मामले में स्टेबिलिटी आएगी, ठीक है ना। ये स्पष्ट तरीके से इन चीज़ों को बता रहा है। और धन के मामले में आप आने वाले समय में भाग्यशाली स्थिति में पहुँच जाएँगे, ठीक। अब दो रेखाएँ हैं ये इसके साथ साथ, इसका मतलब है आयु बहुत अच्छी रहेगी, सफलता निश्चित ही जीवन में मिलेगी और व्यवसाय इत्यादि चीज़ें करेंगे तो बड़ी कामयाबी मिलेगी, तरक्की मिलेगी और कहीं ना कहीं बोलने के ढंग के कारण भी जीवन में धन कमाएँगे।
लेकिन स्वास्थ्य के प्रति, विशेषकर आँखों के प्रति और जो है पेट के प्रति आपको सचेत रहना है। छोटी मोटी प्रॉब्लम हो जाए तो इग्नोर नहीं करना है, डॉक्टर सलाह लेना है। अब आप लिख रहे हैं शादी का योग है, शादी की तो सफल रहेगी और संतान सुख है। अभी यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो शादी के योग दूर दूर तक अभी नहीं दिखाई दे रहे हैं, लेकिन नेगेटिव ऊर्जा अगर ख़त्म हो जाती है तो यकीनन योग बन जाएगा और संतान सुख भी आपको प्राप्त हो जाएगा, शादी भी ठीक चलेगी। लेकिन जब तक नेगेटिव ऊर्जा आपकी हथेली में है तब तक ये कहना मुश्किल है कि आपको दाम्पत्य जीवन का सुख मिलेगा भी या नहीं, ठीक है ना। आप लिख रहे हैं मैं क्या फिल्म इंडस्ट्री में ही रहूं या कोई दूसरी लाइन में जाकर कोशिश करूं? ये बहुत अच्छा सवाल आपने किया है, इसका आंसर मैं पहले ही दे चुका हूं। विदेश जाना कैसा रहेगा, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा जो आप कह रहे हैं, ठीक है ना। अब चलते हैं आपकी हथेली पे अन्य चीज़ों पे। यहाँ पे अगर हम देखेंगे ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। मिडिल फिंगर अगर देखें पूरी तरह से झुक रखी है रिंग फिंगर की तरफ। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धोपी का काम भी आपको करना पड़ेगा। यहाँ पे रिंग फिंगर और मिडिल फिंगर के बीच में देखें छिद्र दिखाई दे रहा है। ये जीवन काल के 35वें वर्ष तक धन के मामले में तीन चीज़ों में से एक या दो चीज़ रखते हैं। या तो धन के मामले में संघर्ष रहा होगा, या खर्चीला स्वभाव बहुत ज़्यादा रहा होगा, या धन के महत्व को समझ नहीं पाए होंगे। ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है। तीसरी बात अगर हम यहाँ पे देखेंगे, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ, तो सूर्य के जो नैसर्गिक गुण है वो आपके अंदर हमेशा बना रहेगा और इसका लाभ भी आपको बहुत अच्छा होगा। यहाँ पे अगर देखें तो यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा हमेशा बनी रहेगी और इसका लाभ भी होगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं आपका बृहस्पति और सूर्य की उंगली दोनों बराबर है। धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी हो गया है और अभी जीवन का मुख्य लक्ष्य भी यही आपकी तरफ से दिखाई दे रहा है। सबसे छोटी उंगली देखें तो ये पूरी तरह से झुक रखी है रिंग फिंगर की तरफ। धन कमाने की ललक जीवन में बहुत ज़्यादा रहेगी और आने वाले समय में इसका लाभ भी होगा। ये इसके पहले पूर्व से भी ऊपर है, ये बहुत अच्छा है।
कहीं ना कहीं ये आपको सफलता दिलाएगी दो कारणों से। एक तो कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पे आप सफल होंगे और दूसरा अपने ही बलबूते पे कुछ करने वाला जो गुण आपके अंदर है उसके कारण आप सफल होंगे। और यही आपकी जो है मणिबंध भी बता रही है कि खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम से आप जीवन में बड़ी सफलता की स्थिति प्राप्त करेंगे। लेकिन यहाँ पे भी छिद्र दिखाई दे रहा है, कोई अंगूठी पहने इस छिद्र को बंद रखें, ठीक है ना, जो आपने पहन रखे थे उतारे नहीं। और एक बात का ध्यान रखें, बुढ़ापे में जो आपका विशेषकर जो है 57 ईयर के बाद का समय है, धन को लेके संघर्ष, खर्चीलापन या धन के महत्व को नहीं समझेंगे, ये चीज़ें बढ़ सकती हैं। तो थोड़ा सा अभी से पैसा बचाना आप शुरू करें, धन कमाने की स्थिति में आए तो लाभ होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व स्पष्ट दिखाई दे रहा है। एक बहुत अच्छी आपकी हृदय रेखा अगर हम कहें धीरे धीरे बहुत अच्छी डेवलप हो रही है, इसका मतलब है विश्वसनीय आप बहुत अच्छे हैं, लेकिन आप प्रेमी भी बहुत अच्छे हैं, अत्यंत प्रेम करने की भावना है और कभी-कभी शक भी आपके अंदर ये चीज भर लेती है। लेकिन अपने बल पर जीवन काल में सफल, सर्वथा सफल होंगे, अपने बदौलत अपने जीवन काल में सब कुछ पाएंगे, ये भी आपकी हृदय रेखा बता रही है। आपको अपनी करियर और धन की रेखा को ठीक करना है। जीवन रेखा आपकी स्पष्ट बता रही है कि अपने जन्म स्थान से दूर बड़ी तरक्की है, जन्म स्थान में रहकर बहुत बड़ी तरक्की नहीं दिखाई दे रही है। विदेश वगैरह जाएंगे तो लाभ होगा। यहाँ पे दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा, आगे भाग्य बहुत शानदार स्थिति में आएगा, ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है। शुक्र पर्वत के बारे में मैंने पहले ही बता दिया है। निम्न मंगल को देखें, थोड़ा सा जाल बना हुआ है, तो ये जीवन में थोड़ा कंफ्यूजन, उलझन और दुविधा देता है। निर्णय लेने की ताकत में थोड़ा सा जो है क्षीण करता है चीज़ों को। थोड़ा सा अगर प्रैक्टिकल रूप से, भौतिक रूप से प्रभाव दे तो नज़र दोष देता है, नेत्र रोग जिसको कहते हैं हम, चश्मा वगैरह चढ़ जाता है। थोड़ा शरीर में कभी-कभी जो है वीकनेस आ जाती है और कभी-कभी जोड़ों का दर्द वगैरह की शिकायत आ जाती है। तो एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, इसमें मंगल का उपाय दूंगा, जरूर करें। ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। यहाँ पे अगर हम बृहस्पति की बात करें, बृहस्पति वैसे ठीक है, लेकिन शनि की तरफ झुका हुआ है तो दाम्पत्य जीवन का सुख ऐसे में थोड़ा कम मिलता है, परिवार को लेकर चिंताएं देता है।
और हल्का ये साधारण अवस्था में आ रहा है तो आपके अंदर भी साधारणता देने की कोशिश कर रहा है, सामान्य व्यक्तित्व की ओर ले जाने की कोशिश कर रहा है। तो थोड़ा दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। यहाँ पे ये चीज़ उब गई है, थोड़ा आपको गंभीर तो देगा ये चीज़ों को, गांभीर्यत्व तो देगा, लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो बेवजह की चिंताएं भी देता हुआ दिखाई दे रहा है, या कोई ना कोई ऐसी वजह पैदा कर रहा है जो थोड़ा सा आपको तनाव दे और सुबह उठने में आलस्य दे। यहाँ पे कई बार आपको लगता है सब कुछ करने के बाद भी मेरा जो लक है वो कहीं ना कहीं मुझे धोखा दे रहा है। तो इस सब चीज़ों को ठीक करने के लिए ये जो नेगेटिव ऊर्जा, जो नज़र दोष बहुत विकराल रूप में आपके अंदर है, इसको ठीक करें। इसके लिए मैं स्नान दे दूंगा आपको, तो इसको जरूर करें। सूर्य के बारे में मैंने बता दिया है, छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ पे बुध पे बहुत अच्छी रेखाएं हैं, लेकिन बुध थोड़ा दूषित है, तो इसलिए आप चीज़ों में सफल नहीं हो पा रहे हैं। हाँ, आपका चंद्रमा बहुत अच्छी स्थिति में आ रहा है, आगे चलकर इसका बड़ा लाभ आपको मिलेगा। मानसिक रूप से आप मजबूत स्थिति में आने वाले हैं और आपके जीवन में थोड़ा परिवर्तन हो रहा है और उसके कारण कॉन्फिडेंस लेवल आपका बहुत अच्छा रहेगा। इस नेगेटिव ऊर्जा के कारण कहीं ना कहीं अगर शरीर में समस्या हो भी जाए तो फिर भी चंद्रमा के कारण मन मजबूत रहेगा और चंद्रमा जितना शानदार स्थिति में आता जाएगा, पाचन तंत्र भी मोटे तौर पे आपका ठीक रहेगा। आगे चलकर शरीर का हार्मोनल सिस्टम थोड़ा बढ़िया हो जाएगा और आप क्रिएटिव स्थिति में रहेंगे, क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे, सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से दूर रहेंगे और नेगेटिव ऊर्जा के ख़त्म होने पर निश्चित ही महिलाओं का सहयोग भी जीवन में अच्छा रहेगा। कुल मिला के बात करें तो दो चीज़ें आपको सुधारनी है। एक तो आपको अपने सूर्य को मजबूत करना है और दूसरा आपको नेगेटिव ऊर्जा को अपने शरीर से बाहर करना है। तभी आपके जीवन में सरलता, सहजता आएगी और आपका जीवन कहीं ना कहीं एक दिव्य स्थिति में आ पाएगा जिसकी आप सोच रखते हैं। तो आपको मैं तीन चीज़ दे रहा हूँ, एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ और वनस्पति स्नान दे रहा हूँ। ये तीनों चीज़ें आपको बेहतरीन तरीके से करने हैं, तो ज़रूर करें, आपको लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।